Hello everybody, socio religious reform का ये पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने डिटेल से ब्रह्मो समाज के बारे में बात की थी। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, पहले उस पार्ट को देखिए। बहुत डिटेल में हमने ब्रह्मो समाज के ऊपर बात की थी और जितने भी यूपीएससी के डिफरेंट एग्जाम्स के द्वारा पूछे गए Previous Year Question है उन सारे Previous Year Questions को भी किया था। नाउ बात करेंगे हम लोग Prarthana Samaj से। आ, इस सारे टॉपिक को कवर करने के बाद जितने भी PYQs हैं वो सारे करेंगे। देखिए, Prarthana Samaj की स्थापना कब की गई? 1867 में। और ब्रह्मो समाज की हमने बात की थी 1828 में वो की गई थी। इसके फाउंडर कौन थे? देखिए, मैंने बताया था कि जब केशव चंद्र सेन जी ने ब्रह्मो समाज को ज्वाइन किया था तो ये पैन इंडिया लेवल पे फैल गया। देश के अन्य कोने कोने में भी ब्रांचेस खोले गए ब्रह्मो समाज के। इसी तरह से बॉम्बे में भी ब्रह्मो समाज का इन्फ्लुएंस देखने को मिला और बाद में 1867 में केशव चंद्र सेन जी ने हेल्प की आत्माराम पांडुरंग की Prarthana Samaj को स्टेब्लिश करने के लिए। उसके तीन सालों के बाद एम जी रेनाडे Prarthana Samaj को ज्वाइन करते हैं और उसके बाद से Prarthana Samaj काफ़ी पॉपुलर हो जाता है। अदर लीडर्स कौन थे Prarthana Samaj के? आर जी भंडारकर और एन जी चंदवरकर। तो यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट बात क्या याद रखनी है कि Prarthana Samaj के फाउंडर कौन थे? आत्माराम पांडुरंग। ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है, तो इसे ध्यान से याद रख लीजिए। अब बात करते हैं इनके एजेंडा की, कौन-कौन से इनके, इनकी प्राथमिकताएं थी। सबसे पहली बात डिसअप्रूवल ऑफ कास्ट सिस्टम, यानी कास्ट सिस्टम को डिसअप्रूव करने की इन्होंने बात की। दूसरा, वुमेन एजुकेशन पर काम किया। तीसरा, विडो रीमैरिज की ये लोग बात करते थे। और चौथा, age of marriage for both male and female को इंक्रीज करना। ये इनके मेन पॉइंट्स थे। अब देखिए, जब भी क्वेश्चन बनते हैं जनरली इन समाज से, तो इनका फाउंडिंग ईयर पूछ लिया जाता है डायरेक्टली, या फिर इन्हें क्रोनोलॉजी में आपको सेट करने के लिए कहा जाता है। तो आपको ब्रीफ आइडिया होना चाहिए कि किस ईयर में किस समाज की स्टेब्लिशमेंट हुई। उसके बाद अभी हम लोग जब PYQs करेंगे तो देखेंगे कि और किन किन टाइप के क्वेश्चन आते हैं। आपको फाउंडर का नाम जरूर याद रखना है हर समाज से रिलेटेड। Now next बात करते हैं ग्रेट स्कॉलर और सोशल रिफॉर्मर ईश्वर चंद्र विद्यासागर की। उनके आइडियाज़ में इंडियन और वेस्टर्न दोनों थॉट का ब्लेंड देखने को मिलता है। 1850 में वो संस्कृत कॉलेज के प्रिंसिपल बनते हैं। ध्यान रखिए, हिंदू कॉलेज की बात नहीं की जा रही, क्योंकि स्टेटमेंट में कभी-कभी हिंदू कॉलेज बोल के कंफ्यूज किया जाता है। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर संस्कृत कॉलेज के प्रिंसिपल बने। उन्होंने संस्कृत कॉलेज को हर किसी के लिए ओपन कर दिया, नॉन ब्राह्मण्स के लिए भी ओपन कर दिया गया। और उन्होंने एक बंगाली प्राइमर लिखा वर्ण परिचय के नाम से। देखिए, ये वर्ण परिचय आज भी काफ़ी पॉपुलर है, बा-, बंगला, बांग्ला सीखने के लिए वर्ण का परिचय ये है और काफ़ी ये फेमस भी है। तो इन्हें लिखा किसने? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान रखिए।
नाउ नेक्स्ट देखिए, ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने मूवमेंट स्टार्ट किया विडो रीमैरिज के सपोर्ट में और इन्हीं के प्रयासों के बाद फाइनली विडो रीमैरिज को लीगलाइजेशन मिल गई। कौन सा एक्ट था वो? एक्ट 15 1856 में विडो रीमैरिज लीगलाइज्ड हो गया फाइनली इंडिया में। ना आपको ये बताना है कि भारत में सती प्रथा का उन्मूलन किस एक्ट के द्वारा फाइनली किया गया। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किस एक्ट का यूज करके विडो रीमैरिज को भारत से फाइनली जो है वो खत्म किया। 1849 में जेईडी बेथून के द्वारा बेथून कॉलेज की स्थापना की जाती है, जिसके सेक्रेटरी आगे चल के बनते हैं ईश्वरचंद्र विद्यासागर। ये देखिए Previous Year Question में काफ़ी बार पूछा गया है और इसी बार के सिविल सर्विस में ये क्वेश्चन भी आया है कि बेथून कॉलेज के सेक्रेटरी कौन बनाए गए थे। अब देखिए, हालांकि ये बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्योंकि बहुत बार डिफरेंट एग्जाम से पूछा गया है। हम लोग देखेंगे कि किन किन एग्जाम्स में ये पूछा गया। फिलहाल आप ये ध्यान रख लीजिए कि बेथून कॉलेज के सेक्रेटरी ईश्वरचंद्र विद्यासागर थे। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं इनके द्वारा लिखे गए न्यूज़पेपर की। सो न्यूज़पेपर का नाम है सोम प्रकाश। न्यूज़पेपर का क्या नाम है? सोम प्रकाश। और इन्होंने एक बुक भी लिखी बहु विवाह के नाम से। बहु विवाह ऑफकोर्स पॉलीगेमी से, पॉलीगेमी पर बात करती है कि किस तरह से पॉली, पॉलीगेमी समाज के लिए गलत है। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं यंग बंगाल मूवमेंट की। देखिए young Bengal movement Henry Vivian Derozio के द्वारा फाउंड किया गया। हेनरी विवियन डेरोजियो कौन थे? एक एंग्लो इंडियन थे। 1820s के आसपास ये मूवमेंट देखने को मिला। अब इस मूवमेंट की क्या विचारधारा थी वो समझते हैं। देखिए, डेरोजियो के फॉलोअर्स को डेरोजियंस के नाम से जाना जाता है और यंग बंगाल मूवमेंट की शुरुआत लगभग 1820s से लेके 1830s तक चली। अब इन्होंने इंस्पिरेशन लिया फ्रेंच रेवोल्यूशन से। फ्रेंच रेवोल्यूशन से क्या इंस्पिरेशन लिया? इनकी मेन इंस्पिरेशन थी कि आपको फ्रीली सोचना है, रेशनली सोचना है, हर अथॉरिटी को क्वेश्चन करना है, लव, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रीडम, इन चीज़ों पे इनका फोकस था और जो डिसेंडेंस कस्टम और ट्रेडिशन है उन चीज़ों को अपोज करना। देखिए, डेरोजियो का जन्म 1809 में हुआ और बहुत ही यंग एज में ये टीचर बन गए। 1820 से लेकर के 1826 से लेकर 1831 तक इन्होंने हिंदू कॉलेज में पढ़ाया। ठीक है, कॉलेज का नाम आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बनता है। हिंदू कॉलेज में इन्होंने पढ़ाया 1820 से एटीन थ-, 1826 से लेकर 1831 तक। लेकिन चूंकि इनके विचार काफ़ी ज़्यादा रेडिकल थे, उस समय की सोसाइटी इतनी ज़्यादा राइप नहीं थी कि इन रेडिकल आइडियाज़ को अडॉप्ट कर सके, इसलिए फाइनली इन्हें डेरोजियो को 1831 में हिंदू कॉलेज से रिमूव कर दिया गया, हटा दिया गया। 1831 में ही बहुत ही यंग एज में डेरोजियो की कोलेरा बीमारी से डेथ हो जाती है। ना अब आप ये समझिए कि जो डेरोजियन मूवमेंट था वो रियल लिंक जुड़ने में मासेस के साथ असफल रहा, क्योंकि पीजेंट्स काउज और उस समय की जो सोसाइटल प्रॉब्लम थी उन चीज़ों से ये डील करने में असफल रहा। It was a more kind of, आप कह सकते हैं थोड़ा यूटोपियन था, यानी इनके जो विचार थे वो बिल्कुल परफेक्ट थे, बट उस टाइम की सोसाइटी इन विचारों को एडॉप्ट करने में अस, असहम, अस, असफल रही। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं बाल शास्त्री जाम्भेकर की।
बाल शास्त्री जाम्बेकर ने जर्नलिज्म के थ्रू बॉम्बे वाले एरिया में सोशल रिफॉर्म को बढ़ावा दिया। इन्हें मराठी जर्नलिज्म का फादर भी माना जाता है। इन्होंने दो बहुत ही फेमस न्यूज़पेपर स्टार्ट किए, पहले का नाम है दर्पण और दूसरा दिग्दर्शन। इन दोनों न्यूज़पेपर के माध्यम से ये समाज में सोशल रिफॉर्म्स जैसे विडो रीमैरिज हो गई, इन चीज़ों को लेकर के अवेयरनेस फैलाते थे। तो आपको दो न्यूज़पेपर जो मैंने बताया ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बना हुआ है, दर्पण और दिग्दर्शन। आपको याद हो अगर तो सिविल सर्विसेज में हाल ही में एक पूछा गया, एक बुक के बारे में पूछा गया था कि विट्ठल विध्वंसक बुक जो है वो किन्होंने लिखी। तो इस टाइप से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दर्पण और दिग्दर्शन ये दो न्यूज़पेपर्स फाउंड किए गए थे बाल शास्त्री जाम्बेकर के द्वारा। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं परमहंस मंडली की। परमहंस मंडली महाराष्ट्र रीजन में 1849 में फाउंड किया गया। ईयर मैं इसलिए बताता चल रहा हूँ क्योंकि बहुत बार क्रोनोलॉजी में आपको सेट करने के लिए ईयर दिया जाता है। इनके फाउंडर का नाम देखिए, ददोबा पांडुरंग और मेहताजी दुर्गाराम। ये दो नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पूछा पूछा जाएगा कि परमहंस मंडली के फाउंडर कौन है तो ऑप्शन में दादोबा पांडुरंग जरूर दिया जाएगा। अब इस मंडली के जो फाउंडर थे उनका जो प्राइमरली इंटरेस्ट था वो कास्ट रूल्स को ब्रेक करना, इन चीज़ों पे इनका फोकस ज़्यादा था। और ये अपनी मीटिंग्स में food cooked by lower caste people was taken by the members, ताकि जो समाज में कास्ट रूल्स है ये चीज़ें ब्रेक हो सकें। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं Satyashodhak समाज की। Satyashodhak समाज यानी ट्रूथ सीकर सोसाइटी, इसकी स्थापना कब की गई? बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर है 1873। किनके द्वारा? आप सबको पता होगा, ज्योतिबा फुले के द्वारा। अब इस Satyashodhak समाज का मेन एम क्या था? सोशल सर्विस करना, एजुकेशन, एजुकेशन का बढ़ावा देना वुमेन और लोअर कास्ट पीपल में भी। अब ज्योतिबा फुले ने दो बहुत ही फेमस बुक्स लिखी, सार्वजनिक सत्य धर्म और दूसरा गुलामगिरी। गुलामगिरी का नाम आपको पता ही होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है ये, Satyashodhak समाज से जुड़ी हुई है, ज्योतिबा फुले के द्वारा लिखी गई है। और दूसरी बुक का नाम भी याद रख लीजिए, सार्वजनिक सत्य धर्म। जो फुले हैं वो जेंडर इक्वलिटी पे काफ़ी ज़्यादा फर्म बिलीवर है। इन्होंने अपनी पत्नी सावित्री बाई के साथ मिलके गर्ल्स कॉलेज खोला पूना में। जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स थे Satyashodhak समाज से रिलेटेड वो हमने कवर कर लिए। सो इस वीडियो में इतने ही टॉपिक्स रखते हैं। अब आइए Previous Year Questions को देख लेते हैं। देखिए ये यूपी पीसीएस में पूछा गया है इसी साल। बोला जा रहा है ज्योतिबा फुले किस चीज़ से संबंधित थे, किस मूवमेंट से एसोसिएटेड थे। पहला सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, दूसरा ट्रेड यूनियन मूवमेंट, तीसरा बोला गया एंटी कास्ट मूवमेंट। सो अभी हमने देखा कि Jyotiba Phule anti caste movement से जुड़े हुए थे। महाराष्ट्र में इन्होंने Satyashodhak समाज की स्थापना की 1873 में। पीजेंट मूवमेंट बिल्कुल नहीं। सो इसका आंसर फिर क्या बना, anti caste movement, option C. अब ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, हर साल किसी न किसी एग्जाम में आता है। बोला गया Satyashodhak समाज किसके द्वारा स्थापित किया गया? हमने देखा ऑप्शन है इसका, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, ज्योतिबा फुले जी के द्वारा Satyashodhak समाज की स्थापना की गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिविल सर्विसेज का पूछा गया है। बोला जा रहा है Satyashodhak समाज ने क्या ऑर्गेनाइज किया। आ, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि यहाँ पे जब हमें स्टेट्स के नाम दिए गए वो सारे डिफरेंट हैं। सो सिर्फ आपको ये भी पता है कि Satyashodhak समाज महाराष्ट्र में ऑर्गेनाइज किया गया, तो यहाँ से आप आंसर मार्क कर लेते हैं। वैसे आपको पता होगा, बहुत सारे भी हमने क्वेश्चंस भी किए कि Satyashodhak समाज बेसिकली एक एंटी कास्ट मूवमेंट था, ज्योतिबा फुले जी के द्वारा 1873 में महाराष्ट्र में स्टार्ट किया गया था। सो इसका फिर करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन सी। अब देखिए सिविल सर्विसेज का क्वेश्चन है। सो अगेन ये भी पीवाईक्यू में कवर हो जाता है और इन फ्यूचर जो क्वेश्चंस बनते हैं वो इन्हीं क्वेश्चन से डिराइव किए जाते हैं। ना अब ये क्वेश्चन देखिए, सिविल सर्विसेज में 1995 में आया था, काफ़ी पुराना क्वेश्चन है बट बहुत रेलेवेंट है। जमनालाल बजाज, ऑप्शन हमें दिए गए हैं, बोला गया कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। जमनालाल बजाज ने सत्याग्रह आश्रम वर्धा में ओपन किया। दूसरा दादा भाई नौरोजी क्या बॉम्बे एसोसिएशन से जुड़े हुए हैं। तीसरा बोल, बोला गया है Lala Lajpat Rai national school of Lahore से एसोसिएटेड है। चौथा बोला गया बाल गंगाधर तिलक Satyashodhak समाज से। नहीं, अब हमने देखा ज्योतिबा फुले जी जो है वो Satyashodhak समाज से एसोसिएटेड थे, ना कि बाल गंगाधर तिलक। हमें नॉट करेक्टली मैच पूछा गया है तो ऑप्शन डी होगा इसका आंसर। हालांकि अभी हम लोग बाकी के चारों भी कवर करेंगे, बट फिलहाल अभी हमने जितना पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर ऑप्शन डी करेक्ट है। Satyashodhak समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की थी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सी डी एस 2017 का है। बोला गया है कौन से जो मूवमेंट है वो राजा राम मोहन रॉय के द्वारा फाउंड किए गए थे। सो अगर आपने मेरा इस, इसका पिछला पार्ट नहीं देखा है जिसमें मैंने राजा राम मोहन रॉय के बारे में डिटेल से बात की थी, तो प्लीज़ जा करके उस वीडियो को देखिए, वहाँ पर मैंने काफ़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी बताई है। सो हमने देखा कि Prarthana Samaj की स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने की थी, तो हम अगर ऑप्शन से थ्री को एलिमिनेट कर दें, क्योंकि हमें पूछा गया राजा राम मोहन रॉय ने कौन कौन सी स्थापनाएं की, सो यहाँ पे हमारे पास बचेंगे बी और सी। हमें सिर्फ ये देखना है क्या वन जो है वो राजा राम मोहन रॉय जी के द्वारा स्थापित की गई थी या नहीं। आत्मीय सभा बिल्कुल सही, हमने देखा था आत्मीय सभा ही आगे चल के ब्रह्मो समाज के रूप में आगे बढ़ा था। तो फिर इसका आंसर क्या बना, option C, one and two only. Next question देखिए, वेस्ट बंगाल पीएससी 2020 में पूछा गया, हालांकि ये बहुत सारे स्टेट पीएससी में पूछा गया है। बोला जा रहा है Prarthana Samaj की स्थापना किसने की थी। अभी हमने देखा इसका आंसर क्या है, ऑप्शन सी आत्माराम पांडुरंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा सिविल सर्विसेज 2021 का है। बोला गया कि सोशल रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना बॉम्बे में दादोबा आत्माराम पांडुरंग के द्वारा की गई थी। ये बाद में पॉपुलर हुआ, एम जी रेनाडे के ज्वाइन करने के बाद काफ़ी पॉपुलर हो गया। सो हमने देखा था Prarthana Samaj की स्थापना दादोबा आत्माराम पांडुरंग ने की थी और ये महाराष्ट्र के रीजन में स्टार्ट किया गया था 1870 में। एम जी रन, हालांकि इसकी स्थापना eighteen sixty, 1867 में हुई और 1870 में एम जी रानाडे इस मूवमेंट से जुड़े और ये काफ़ी पॉपुलर हो गया। सो इसका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, Prarthana Samaj. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है यंग बंगाल मूवमेंट के बंगाल में फेल करने के पीछे प्राइमरी रीजन, प्रमुख कारण क्या था।
ऑप्शन है हमारे पास it did not appeal to educated people. हमने देखा कि ये एजुकेटेड पीपल को भी अपील कर रही थी, बट इनके कुछ आइडियाज़ काफ़ी ज़्यादा रेडिकल थे जो उस समय की सोसाइटी के अकॉर्डिंग राइप नहीं थे। सो, हमें पूछा गया था कि कौन सा जो रीज़न है वो ब-, यंग बंगाल मूवमेंट के फेल्योर का था, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रेडिकल मूवमेंट था, उस समय के मासेज के साथ ये डायरेक्टली कनेक्ट नहीं हो पाया। और बाकी के ऑप्शंस भी देख लेते हैं। Economic programme was not popular, नहीं ऐसा नहीं है, ये मुख्य वजह नहीं थी फेल्योर की। दूसरा बोला गया it did not have good leaders, बिल्कुल ये भी गलत है। सो हमारा आंसर बना option C, it was too much radical, ये काफ़ी ज़्यादा रेडिकल थी उस समय की सोसाइटी के अकॉर्डिंग। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सी डी एस 2014 का है। दो स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं और उसके बेसिस पे आपको आंसर करना है। पहला स्टेटमेंट बोला गया है Ram Mohan Roy in his famous work Gift to Monotheism put forward weighty arguments against belief in many gods and for the worship of a single god. यानी गिफ्ट टू मोनोथिज्म जो राजा राम मोहन रॉय ने लिखा, उसमें उन्होंने बहुत ही स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं, बहुत सारे भगवान पे जो बिलीफ होते हैं वो उनके अगेंस्ट में, और वर्शिप करना एक सिंगल गॉड का, इस चीज़ को लेके। सो हमने देखा था लास्ट के लेक्चर में कि राजा राम मोहन रॉय ने गिफ्ट टू मोनोथिज्म लिखा था और इसी, इसके, इसमें सिंगल गॉड के वर्शिप के बारे में बताया था, तो ये तो बिल्कुल सही है। दूसरा बोला गया Ram Mohan Roy in his Precepts of Jesus try to separate the moral and philosophical message of the New Testament, ये भी बिल्कुल सही है। परसेप्ट्स ऑफ जीसस में इन्होंने सेपरेट करने की कोशिश की मोरल और फिलोसॉफिकल मैसेज को जो कि न्यू टेस्टामेंट में लिखे गए हैं। अब हमें इसके बेसिस पे आंसर करना है। बोला गया दोनों ही स्टेटमेंट ट्रू है और सेकेंड स्टेटमेंट फर्स्ट स्टेटमेंट को एक्सप्लेन करता है। नाउ देखिए, आप ध्यान से सोचिए, क्या ये स्टेटमेंट इस स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कर रहा है या नहीं। Ram Mohan Roy in his Precepts of Jesus try to separate, यानी न्यू टेस्टामेंट की बातों को अलग-अलग करने की कोशिश की गई। दूसरा एक अलग बुक का नाम दिया गया गिफ्ट टू मोनोथिज्म। सो ये बातें इसे एक्सप्लेन नहीं कर रही है, दोनों ही बातें फैक्चुअली करेक्ट हैं, बट आप खुद भी सोचेंगे लॉजिकली तो ये जो बात है फर्स्ट स्टेटमेंट की वो सेकेंड स्टेटमेंट फर्स्ट स्टेटमेंट को एक्सप्लेन नहीं कर रही है। तो यहाँ से हमारा आंसर बना ऑप्शन बी। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी होते हैं, थोड़े डिफिकल्ट होते हैं। जब आप इन दोनों को एलिमिनेट भी कर देते हैं तो फिर आपके पास ए और बी बचते हैं। वहाँ पे आपको ये सोचना रहता है कि क्या सेकेंड स्टेटमेंट फर्स्ट स्टेटमेंट को एक्सप्लेन करता है। अगर आप बहुत ही क्लियर कट सोच लेते हैं कि हाँ बिल्कुल इसका एक्सप्लेनेशन है, तो ही आपको ए के साथ जाना चाहिए। वैसे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? Option B, it is not the correct explanation of statement 1। Now ये क्वेश्चन देखिए सी डी एस 2014 का है। बोला गया the Bethune College founded in Calcutta in 1849 was the first fruit of the powerful movement for women's education that arose in the 1840s and 1850s। बिल्कुल सही है, हमने देखा था कि 1849 में जे ई डी बेथून के द्वारा बेथून कॉलेज की स्थापना की गई, जिसके बाद में सेक्रेटरी बने ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी। तो ये वुमेन एजुकेशन को लेके थी, बहुत सही बात है ये। इनफैक्ट कलकत्ता में ये first, one of the first college women education के लिए मानी जाएगी। दूसरा बोला गया the first step in giving modern education to girls was undertaken by Vidyasagar in 1800। Year पे फोकस करिए, ईश्वर चंद्र विद्यासागर का जन्म 1820 में हुआ था, तो 1800 में ये कैसे फर्स्ट स्टेप हो सकता है? तो सेकेंड स्टेटमेंट गलत है। देखिए हालांकि ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है ईयर के कारण, बट 1820 में ईश्वर चंद्र विद्यासागर बॉर्न हुए तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। ना हमारे पास फिर कौन सा आंसर बना? फर्स्ट तो सही है बट सेकेंड जो है वो गलत है। Option C is correct here. Statement one is true but statement second is false. Now next question देखिए, UPSC CAPF का पूछा गया। बोला जा रहा है Prarthana Samaj के बारे में कौन से कथन सही है। पहला बोला गया its aim was to reform the Hindu society, बिल्कुल सही है, हमने देखा था कि इसका एम, इस मूवमेंट का बेसिकली एम था हिंदू सोसाइटी को रिफॉर्म करना। It was based in Maharashtra, बिल्कुल सही है, Prarthana Samaj जो है वो महाराष्ट्र में बेस्ड था। दूसरा बोला गया इट बिलीव्ड इन मोनोथिज्म, हाँ ये भी सही है, हमने देखा था ये एकेश्वरवाद पे बिलीव करते थे। दूसरा बोला गया it had greatly influence the Brahmo Samaj, बिल्कुल नहीं। तो हमने बात की थी कि ब्रह्मो समाज की स्थापना 1828 में हुई थी, राइट, और Prarthana Samaj की स्थापना 1867 में हुई थी। इसमें केशव चंद्र सेन जी का भी बहुत बड़ा योगदान था Prarthana Samaj की स्टेब्लिशमेंट में। और चूंकि केशव चंद्र सेन जी खुद ब्रह्मो समाज से जुड़े थे तो ब्रह्मो समाज के काफ़ी सारे आइडियाज़ Prarthana Samaj में भी लिए गए। सो यहाँ पे ये स्टेटमेंट उल्टा हमें बोल दिया गया है, it it had greatly influence नहीं, it was greatly influence itself by Brahmo Samaj, right. तो ये फोर्थ हमारा गलत बन गया और हमारा बाकी तीनों के स्टेटमेंट सही है। So option C is correct here. So इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग परमहंस मंडली, आर्य समाज और भी बहुत सारी हमारे पास इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन बची हुई हैं, उन सारे को कवर करेंगे। Thank you so much.